सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश स्पेशल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि वास्तु शास्त्र का मुख्य आधार क्या होता है। तो मेरे प्यारे मित्रों, वास्तु शास्त्र का मुख्य आधार होता है दिशा, यानी कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर और दक्षिण। यही वो दिशा है जो वास्तु शास्त्र का मुख्य आधार होता है। अगर आप इसके सिद्धांतों को मानते हैं तो वास्तु शास्त्र के सिद्धांत में दिशाओं को ही प्रमुख स्थान दिया गया है। विभिन्न दिशाओं में किस प्रकार भवन निर्माण किया जाए या उस स्थान को खाली छोड़ दिया जाए, रिक्त छोड़ दिया जाए, जिससे कि भवन के निवासियों को विशेष ऊर्जा जो कि उन दिशाओं से मिलती है वो प्राप्त हो सके। इसका वैज्ञानिक आधार वास्तुशास्त्र के नियमों से प्रकट होता है। किसी भी भवन या स्थान का वास्तुशास्त्रीय परीक्षण करने के लिए वहाँ की दिशाओं का सही ज्ञान होना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। यही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोस्तों, मैं आपको दिशा का ज्ञान कैसे करोगे इसके लिए व्यवहारिक रूप से एक बहुत ही ज़्यादा सामान्य तरीका बताने वाला हूँ, जिस तरीके को अगर आप फॉलो करोगे तो आप आंख मूंद कर भी दिशा का ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और दिशा का ज्ञान प्राप्त करने में आप कहीं कोई धोखा नहीं खाने वाले हो। दोस्तों, इसका सबसे आसान तरीका यह है कि सूर्य उदय जिस दिशा की ओर हो उसके तरफ, यानी कि भगवान सूर्य के तरफ आपको अपना मुंह करके खड़ा हो जाना है। ऐसे में आपके चेहरे के सामने जो दिशा होगी, यानी कि वो दिशा होगी पूरब की ओर, और आपके ठीक पीछे जो दिशा होगा वो दिशा होगा पश्चिम की ओर, और दाहिने हाथ की ओर जो दिशा होगा वो दिशा होगा दक्षिण की ओर, और आपके बाईं तरफ जो दिशा होगी वो दिशा होगी उत्तर दिशा की ओर। तो यही है वो मुख्य तरीका और बहुत ही ज़्यादा सामान्य तरीका। अगर आप इस तरीके को आजमाते हो तो आप दिशा का ज्ञान आसानी से कर लोगे और वास्तुशास्त्र का मुख्य आधार दिशा ही होता है, इस बात को आप ध्यान में रखें। अगर आपके अंदर दिशा का ज्ञान है तो वास्तुशास्त्र का मुख्य आधार आप समझ सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और पसंद भी आई होगी। अगर वाकई में ऐसा कुछ हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, वीडियो के नीचे एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दें और साथ में ब्रिश स्पेशल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बेल आइकन को ऑल पे ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मैं आपसे मिलता हूं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय सिया राम।